हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग देखेंगे science के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके आगामी सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि कोई भी वीडियो इस चैनल पर अपलोड की जाए तो सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कौन सा पाचक हार्मोन छोटी आंत में स्रावित होता है? Option A starch, option B secretin, option C gastrin, option D इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन बी सिक्रेटिन पाचक हार्मोन छोटी आंत में स्रावित होता है। ऑप्शन ए स्टार्च की अगर बात करें तो स्टार्च लार के पाचन में सहायक होता है। ऑप्शन सी अगर गैस्ट्रिन की बात करें तो आमाशय की भित्ति से गैस्ट्रिन हार्मोन स्रावित होता है। अगला क्वेश्चन, इंसुलिन में कौन सा धातु उपस्थित होता है? ऑप्शन ए जस्ता, ऑप्शन बी सोना, ऑप्शन सी ए एन बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इंसुलिन में कौन सा धातु उपस्थित होता है? आंसर हो जाएगा जस्ता धातु उपस्थित होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस अंग के द्वारा रक्त से यूरिया पृथक किया जाता है? ऑप्शन ए आमाशय, ऑप्शन बी छोटी आंत, ऑप्शन सी वृक्क, ऑप्शन डी यकृत। तो किस अंग के द्वारा रक्त से यूरिया पृथक किया जाता है? आंसर सी हो जाएगा वृक्क के द्वारा। जबकि अगर आमाशय की बात करें तो जठर ग्रंथियां आमाशय में पाई जाती हैं। ऑप्शन बी की अगर बात करें छोटी आंत की, तो मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग छोटी आंत में ही संपन्न होता है। अगर लीवर की बात करें तो मानव शरीर का वह अंग जो ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट का भंडारण करता है वो यकृत होता है। अगला क्वेश्चन, श्वसन से बाहर निकली वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की लगभग कितनी मात्रा होती है? ऑप्शन ए चार परसेंट, ऑप्शन बी सत्रह परसेंट, ऑप्शन सी अठहत्तर परसेंट, ऑप्शन डी जीरो पॉइंट तिरानवे परसेंट। तो श्वसन से बाहर निकली वायु में कार्बन डाइऑक्साइड लगभग चार परसेंट होती है, जबकि ऑक्सीजन लगभग सत्रह परसेंट होती है। अगर वायुमंडल की बात की जाए तो वायुमंडल में उपस्थित नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट होती है और आर्गन जीरो पॉइंट तिरानवे परसेंट होती है।
अगला क्वेश्चन, यकृत में उपस्थित कौन सा पदार्थ मानव शरीर में रक्त को जमने से रोकता है? तो रक्त को जमने से हेपेरिन पदार्थ रोकता है। ऑप्शन ये सही हो जाएगा। ऑप्शन सी ग्लूकोज की बात करें तो पाचन क्रिया के समय आहार नाल में स्टार्च का अंतिम उत्पाद वो ग्लूकोज होता है। अगर विटामिन ये की बात करें ऑप्शन डी की, तो कांड मछली के यकृत तेल में विटामिन ये प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर में यूरिया का निर्माण किस अंग में होता है? ऑप्शन ए त्वचा में, ऑप्शन बी फेफड़ा में, ऑप्शन सी यकृत में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो मानव शरीर में यूरिया का निर्माण होता है ऑप्शन सी यकृत में। वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।